कि देखें निलने तो सरकार को लेना है हमने मांग की है कि जिस तरह से देश का माहौल बिगड़ता जा रहा है मंदिर मुद्दे को लेकर तो मुस्लिम समाज भी अब इस सब चीज़ों सतंग आ गया है और वो चाहता है कि इन सब विवादों को खतम करते वे मंदिर का निमान होके इस विवाद का पटाशेफ बहना चाहिए मुस्लिम राष्ट्य मंध्स बाश्ट्य मंध्स यह ने जे भाई चाहर्गी का पेगाम दिया गया इस मंच से, यहाँ पर यह एक दालीम स्थार ने बहुता है कि RSNS की मुस्लिम भी सक रोती है देखिए, जि आप जो कहना चाहरा हैं कि RSNS कैसे यह मुस्लिम राष्ट्र मंच लेके चल रहा है तो देखिए एक इनसानियत सबसे बड़ी चीज होती है जैसे आप अगर मुसल्मानों के बारे में जैसे आपने सवाल किया जैसे हमारे कुरान हकीम में कहा जाता है हमारे वहां ये कहा जाता है कि आप गैरों के माबूदों को गाली मत दो क्यों अगर तुम उनको गाली दोगे तो हो सकता है पलेट के वो भी तुम कुछ बुरा अब्रा कहें वो तुम पर आजाब आएगा तो हमें तो यहां पर यह कहा जाता है तो जाहिर से बात है मतलब हमें एक भाई चारगी का काम करना है इस वज़े से हम लोग यहां जमा हुए थे और इंशालला आइंदा भी करते रहेंगे और यही एक पैगाम हमें मिला है बहुत अच्छा है होना चाहिए बगी यह जो राजनीतिक पार्टियां ही करते हैं इंदू-मुसलिम का वरना तो लोग तो चाहता ही नहीं कि यह चीजों मुसलमान क्या साथ है कि हम मंदिर बने राम मंदिर बने या बेरे मंदिर के लिए तो हम लोग बहुत जमाने से काम कर रहें इस पर अजधिया भी बार बार जाना हुआ है इस मुद्दे को लेके ताकि एक मसला खत्म हो एक जो दूसरे जहां से मजहब के मानने लोग हैं खास तार से वह मंदिर हो या महिजए कहीं बनाई जा सकते हैं लेकिन जहलब अस्थान यह नहीं बदला जा सकता राम मंदिर तो इस तरह रह भी बने हैं लेकिन वह जो character को हम नहीं बदल सकते बहुत है। जिला जुद्धिया तो मनलब यहां से क्या फैसला लेगा आजिम महियां से जो फैसला है हमारे भाई साब इंद्रेज जी कहें मंदिर बनना है मंदिर बनेगा हम लोग तो सरकार को आज बताने आये हैं कि भारत के अंदर जो मुस्लिम राष्टियमंच एक बहुत बड़ी संस्था है उसके लगभग हजारों लोग यहां पर आकर के आज सरकार से मांग किये हैं कि राम जनम भूमी के अस्थान पर भवे ना राम मंदिर का निर्मान सरकार जल्द से जल्द कराएं